हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Scorpio, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of wands and grace. तो देखिए दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं और आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए स्पेसिफिकली बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करते हैं। एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं, वॉन्ड्स कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करते हैं। और देखिए दोनों चीज़ों को कंबाइन करें तो हो सकता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके की एक नई बिगनिंग या तो आप लाना चाह रहे हैं या फिर एक नई बिगनिंग आ रही है जिसकी वजह से या अदरवाइज़ भी एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए सिंपली नए काम करने का तरीका हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नई अपॉर्चुनिटी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए नई टीम, कुछ लोगों के लिए नया प्रोजेक्ट, कुछ लोगों के लिए नई जगह। अगेन सबके लिए नई बिगनिंग डिफर कर सकती है। और देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं प्रोग्रेस और ग्रोथ की भी बात करता है और कुछ ऐसा भी किसी भी लेवल पे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में भी रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ग्रेस का कार्ड कहीं ब्यूटी की बात करता है और इस कार्ड में लोटस बना हुआ है और हम सब लोग जानते हैं कि लोटस कीचड़ में ग्रो करता है। तो देखिए इस कार्ड का मतलब है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले होने के बाद भी या तो आपके साथ सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है या फिर उन इश्यूज में से भी आप कुछ ना कुछ ब्यूटीफुल क्रिएट कर रहे हैं या कर पा रहे हैं। और देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जस्टिस रिवर्स एंड अबिस्मल के कार्ड्स हैं। और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं बहुत ग्रेट एनर्जीज़ की बात नहीं करते हैं। जस्टिस कहीं अनफेयर एनर्जीज़ की बात करता है, अबिस्मल का कार्ड कहीं डेंजर या फिर इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स की बात करता है।
और देखिए इस चीज़ को सुन के Scorpios आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, क्योंकि देखिए ज़िंदगी सिर्फ खुशियों का नाम नहीं है या फिर ज़िंदगी सिर्फ अच्छा अच्छा नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे एक शख्स बताएं जिसकी लाइफ में सिर्फ खुशियां हैं, कोई मसला नहीं है, तो यकीन मानिए आप मुझे एक इंसान नहीं बता पाएंगे, चाहे वो कंट्री का रूलर ही क्यों ना हो, चाहे वो कंट्री का सबसे रईस, सबसे अमीर इंसान ही क्यों ना हो। क्योंकि फिर से देखिए मैं कहूँगी कि ज़िंदगी सिर्फ खुशियाँ नहीं है, it's a combination. और देखिए अगर कार्ड्स में आप पहले से ही इस चीज़ को देख पा रहे हैं तो आप काफ़ी हद तक अवॉइड भी इस चीज़ को कर सकते हैं। और यहीं पे देखिए Tarot और Astrology हमें हेल्प भी करते हैं। तो नटशेल में देखिए इस वीक आपने थोड़ा सा कॉशियस रहना है, थोड़ा सा अलर्ट रहना है, क्योंकि यहाँ पे अबिस्मल का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स रह सकते हैं। और देखिए जब भी भी कोई इशू, कोई प्रॉब्लम होती है तो सबसे पहली चीज़ होती है हम बहुत बुरी तरीके से घबरा जाते हैं, हम परेशान होते हैं और परेशानी में देखिए हम परेशानी और अपनी बढ़ाते हैं। हालांकि देखिए वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़े मसले मुझे नहीं दिख रहे हैं, लेकिन जो भी मसला इस वीक रहे, फिर से मैं कहूँगी कि आपने बियॉन्ड the point परेशान नहीं होना है, क्योंकि अगेन देखिए जब हम परेशान होते हैं तो चीज़ों को हम बहुत बड़ा कर देते हैं और फिर हम घबराहट में जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं उससे हम उस परेशानी में और डीप जाते हैं। जैसे आपने देखा है ना, कोई इंसान अगर दलदल में फंस जाता है तो वो जितनी कोशिश करता है उसमें से बाहर निकलने की, उतना ही वो डीप जाता है। तो फिर से देखिए कैसे एक कामनेस को आप मेंटेन करें, कैसे आप सेंटर्ड रहें, कैसे आप ग्राउंडेड रहें, उस पर आपने फोकस करना है। और हम सब लोगों ने देखा है you know cat को जब वो किसी भी चीज़ पे अटैक करने लगती है तो कैसे उससे पहले चुपचाप बैठ जाती है, अलर्ट, कॉशियस, अवेयर, और जब राइट टाइम आता है तभी अटैक करती है। तो ऐसी ही एनर्जीज़ में, यानी कि कैट वाली एनर्जीज़ में आपने रहना है, अगेन ग्राउंडेड रहना है, सेंटर्ड रहना है, और जब राइट टाइम आपको मिले तभी आपने एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं। और देखिए ऐसा अगर आप करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेटर कर पाएंगे, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो यहाँ पे देखिए जस्टिस रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप गलत एक्शंस ले सकते हैं, आप गलत डिसीजंस, आप गलत चॉइसेस ले सकते हैं और उसके बाद फिर आप और ज़्यादा परेशान होंगे। तो देखिए नटशेल में इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए इविल क्वीन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you deserve sugar not salt. तो देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि ज़िंदगी सिर्फ अच्छा अच्छा नहीं है, कभी-कभी you know हमें थोड़ा सा बुरा भी बनना पड़ता है। इनफैक्ट हमें सिचुएशन को देखना पड़ता है कि भाई क्या सिचुएशन है, क्या सर्कमस्टांसेस हैं, उसी के हिसाब से हमें भी थोड़ा सा अपने आप को मोल्ड करना चाहिए। और यहाँ पे देखिए ये कार्ड कहता है कि किसी इंसान के साथ अगर आप बहुत टाइम से बहुत अच्छा कर रहे हैं और वो आपको उतने अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ आपको मिस ट्रीट कर रहे हैं, और किसी सिचुएशन के लिए आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं, आपको पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिल रहा, तो ये कार्ड कहता है कि उस सिचुएशन, उस इंसान को आपने अपनी लाइफ से हटाना है। इनफैक्ट देखिए बहुत ही क्रूड लैंग्वेज में you have to cut off that person and situation from your life. आपने और सेकेंड चांसेस उनको नहीं देने हैं। आपने बहुत फोकस्ड होके, अगेन मैं बोलूँगी, अपने ऊपर फोकस करना है, अपने आप को प्रायोरिटाइज करना है। तो देखिए इस चीज़ का भी ख्याल आप ज़रूर रखें। बियॉन्ड द पॉइंट जो लोग आपके लव, प्यार और टाइम को नहीं रिस्पेक्ट करते हैं, आपने उनको अपनी लाइफ में नहीं अलाउ करना है या फिर ज़्यादा आपने उनको एंटरटेन नहीं करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है, तो देखिए आपकी राशि भी Scorpio है, आपके लिए कार्ड भी Scorpio का है। और ये कार्ड कहता है this energy is intense, masterful, thoughtful and magnetically charming but also secretive and possessive. तो देखिए किसी चीज़ के लिए बहुत एक इंटेंस इमोशंस, फीलिंग्स आप महसूस कर सकते हैं। और ये दोनों ही कार्ड्स इनफैक्ट मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रेजोनेट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं थोड़े से सीक्रेटिव या तो आप हो रहे हैं या फिर आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो भी लोग आपके आसपास हैं वो कहीं पूरी तरीके से आपको चीज़ें नहीं बता रहे हैं, और एक पॉजिटिव एनर्जीज़ में भी आप रह सकते हैं इस वीक। एंड देखिए इस कार्ड के हिसाब से लकी कलर आप लोगों के लिए रेड रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।